नमस्कार दोस्तों, आप सभी का दोस्तों मेरे YouTube channel Dinesh Rajvanse पर स्वागत है। दोस्तों आपके लिए आज मैं बहुत ही महत्वपूर्ण, जो सभी महत्वपूर्ण टॉपिक हैं आपके UPTET में, वहाँ से दोस्तों सभी टॉपिक से क्वेश्चन उठाए हैं। दोस्तों आपका बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला है ये वीडियो, आपकी अंतिम तैयारी है दोस्तों UPTET की, इन्हें ज़रूर देखिएगा 100 प्रश्नों को पूरा। दोस्तों कोई क्वेश्चन अगर आ रहा है तब स्किप कीजिए, अन्यथा वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, पूरा ध्यान से देखिए और नोट कीजिए। पहला क्वेश्चन दोस्तों, एनवायरनमेंट शब्द किस भाषा से बना है? आंसर बताऊंगा दोस्तों, डायरेक्ट ऑप्शन नहीं पढ़ूंगा, आप ऑप्शन पढ़िएगा। एनवायरनमेंट शब्द किस भाषा का बना हुआ है? तो दोस्तों बी ऑप्शन सही है, फ्रेंच भाषा का। अगला क्वेश्चन दूसरा, इकोलॉजी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया है दोस्तों? इकोलॉजी पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम दोस्तों अर्नेस्ट हैकल ने किया था अठारह सौ उनहत्तर में, 1869 में दोस्तों अर्नेस्ट हैकल नामक विद्वान ने सर्वप्रथम इकोलॉजी वर्ड का प्रयोग किया। अगला क्वेश्चन दोस्तों, पारिस्थितिक तंत्र की संकल्पना सर्वप्रथम किसने प्रतिपादित की? तो क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों एजी टांसले। एजी टांसले महोदय ने दोस्तों पारिस्थितिकी तंत्र इकोसिस्टम की थ्योरी प्रतिपादित की थी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पारिस्थितिक तंत्र की संकल्पना किस वर्ष प्रतिपादित हुई? दोस्तों आपको बताना है जो थ्योरी दी थी वो किस वर्ष प्रतिपादित की थी। इसका आंसर दोस्तों 1935, 1935, बी ऑप्शन होगा सही। अगला क्वेश्चन दोस्तों, सर्वाधिक स्थायी पारिस्थितिक तंत्र जो इकोसिस्टम है वो सर्वाधिक स्टेबल कौन सा होगा दोस्तों? तो इसका आंसर होगा तीसरा ऑप्शन महासागरों का। जो दोस्तों ओशियन इकोसिस्टम होते हैं वो सर्वाधिक स्टेबल होते हैं, स्थायी पारिस्थितिक तंत्र के उदाहरण हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र नहीं है, कौन सा इकोसिस्टम कृत्रिम नहीं है? तो इसका आंसर है दोस्तों मरुस्थल, डेजर्ट दोस्तों प्राकृतिक इकोसिस्टम होता है। क्लियर, और बाकी तीनों ऑप्शन कृत्रिम के उदाहरण हैं। अगला क्वेश्चन, घास स्थल का संख्या पिरामिड कैसा बनेगा? दोस्तों आपका जो ग्रासलैंड एरिया है उसका संख्या पिरामिड, नंबर पिरामिड कैसा बनेगा? इसका आंसर ए ऑप्शन सीधा बनेगा दोस्तों। कैसा बनेगा? अपराइट बनेगा, सीधा पिरामिड। क्लियर। अगला क्वेश्चन आठवां, घास स्थल पारितंत्र का ऊर्जा पिरामिड पूछा है दोस्तों। ग्रासलैंड एरिया का ऊर्जा पिरामिड अब कैसे बनेगा? तो दोस्तों आठवें क्वेश्चन का आंसर होगा हमेशा सीधा। दोस्तों किसी भी इकोसिस्टम की बात करें हम तो ऊर्जा पिरामिड हमेशा सीधा ही बनता है। अगला क्वेश्चन, एक पेड़ पर 10 पक्षी बैठे हैं, जीव संख्या पिरामिड बताइए कैसा बनेगा? दोस्तों जीव संख्या पिरामिड मीन्स नंबर पिरामिड की बात कर रहा है, तो कैसा बनेगा ये याद रखिएगा, एक पेड़ पर कह रहा है कितने बैठे हैं 10, तो कैसा बनेगा आपका? उल्टा पिरामिड बनेगा, इन्वर्टेड उल्टा। क्लियर। अगला क्वेश्चन, पारिस्थितिक पिरामिड की संकल्पना किस विद्वान द्वारा प्रतिपादित है? दोस्तों किस विद्वान ने इकोलॉजिकल पिरामिड की संकल्पना दी थी, थ्योरी? ऑप्शन पढ़ लिए होंगे। इसका आंसर है दोस्तों चार्ल्स एल्टन। 1927 में दोस्तों चार्ल्स एल्टन महोदय ने पिरामिड की संकल्पना प्रतिपादित की थी, जिसे एल्टोनियन पिरामिड भी कहा जाता है। क्लियर हो गया होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों 11, खाद्य श्रृंखला में निम्न स्तर पर होता है। दोस्तों जो फूड चेन है उसमें निम्न स्तर पर कौन होता है? ऑप्शन पढ़ लिए होंगे आपने। इसका आंसर सही है दोस्तों ए ऑप्शन। 11 क्वेश्चन का ए ऑप्शन उत्पादक, जो प्रोड्यूसर होता है दोस्तों वो निम्न स्तर पर होता है। अगला क्वेश्चन, सत्रहवीं लोकसभा के लोकसभा अध्यक्ष कौन है दोस्तों? ये क्वेश्चन दोस्तों इंडिकेट कर रहा है कि वर्तमान में जो नियुक्तियां हैं वो भी आपका पूछा जा सकता है, पिछली बार आया था, इसलिए आप बताइए लोकसभा अध्यक्ष कौन है दोस्तों वर्तमान में? आपके ओम बिरला हैं। सत्रहवीं लोकसभा दोस्तों चल रही है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन सर्जन कौन करता है दोस्तों? सृजन है ये, राखी रकाल है नीचे, सृजन कौन करता है अखिल भारतीय सेवाओं का? तो दोस्तों सेवाओं को राज्यसभा सृजित करती है, याद रखिएगा। जो उच्च सदन है आपका राज्यसभा, वो आपकी अखिल भारतीय सेवाएं आईएएस, आईएफएस जैसी सेवाओं का सृजन करता है। अगला क्वेश्चन, मकराना खान किस लिए प्रसिद्ध है दोस्तों? आपको बताना है मकराना जो खान है वो किस लिए प्रसिद्ध है। इसका आंसर है दोस्तों डी ऑप्शन संगमरमर। अगला क्वेश्चन, धारणीय विकास की अवधारणा। दोस्तों पंद्रह क्वेश्चन कह रहा है धारणीय विकास की अवधारणा किसने प्रतिपादित की थी? इसका आंसर है दोस्तों तीसरा ऑप्शन ब्रटलैंड ने। दोस्तों किसने दोस्तों? ब्रटलैंड ने आपके धारणीय विकास सस्टेनेबल डेवलपमेंट की थ्योरी प्रतिपादित की थी 1987 में, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन आयोजित हुआ। आपको बताना है जो द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन है, सेकंड अर्थ समिट, वो कहाँ पर आयोजित हुई थी? तो दोस्तों इसका आंसर हो गया सी ऑप्शन जोहान्सबर्ग। दक्षिण अफ्रीका का एक शहर है स्वर्ण नगर, वहां पर दोस्तों पृथ्वी सम्मेलन आयोजित हुआ था सेकंड। अगला क्वेश्चन, भारत में धारणीय विकास के दृष्टिकोण से विद्युत उत्पादन का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है? दोस्तों धारणीय विकास की दृष्टि से आप पूछ रहा है, आंसर है दोस्तों इसका बी ऑप्शन जल विद्युत। दोस्तों धारणीय विकास की दृष्टि से सर्वोत्तम स्रोत है आपके इंडिया की दृष्टि से। अगला क्वेश्चन दोस्तों अठारह, भारत में गैर परंपरागत स्रोत विभाग की स्थापना भारत ने कब की थी दोस्तों? इंडिया की एक है दोस्तों गैर परंपरागत स्रोत विभाग है, वो दोस्तों कब गठित किया गया? तो इसका आंसर है 1982, 1982 में दोस्तों, याद रखिएगा इसे ध्यान से। अगला क्वेश्चन, कौन सा मानव पर्यावरण का विध्वंसक है? मीन्स कौन सा मनुष्य है जो पर्यावरण का विध्वंसक होगा? ऑप्शन ध्यान से पढ़िएगा। इसका दोस्तों आंसर है दूसरा विकल्प प्रौद्योगिकी मानव। दोस्तों इंडस्ट्रीज जो आपका विकास करेगा वो मनुष्य ऐसा है दोस्तों, पर्यावरण का विध्वंसक नाम दिया गया। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी, निम्न में से कौन सी व्यवस्था प्राकृतिक नियमों से संचालित नहीं होती है दोस्तों?
चारों विकल्प ध्यान से पढ़ लिए होंगे। दोस्तों आंसर है सेकेंड ऑप्शन बी, मानव प्रेरित पारितंत्र। दोस्तों जो मानव निर्मित इकोसिस्टम होगा वो कैसा है दोस्तों? प्राकृतिक नहीं है। अगला क्वेश्चन, जीवों के प्रति कारकों का योग पर्यावरण है। दोस्तों जीवों के प्रति कारकों का योग पर्यावरण है, यह कथन किसका है? दोस्तों ए ऑप्शन ए फिटिंग महोदय का दोस्तों ये कथन है, जीवों के प्रति कारकों का योग पर्यावरण है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, अधोलिखित में से भौतिक वातावरण का तत्व नहीं है। दोस्तों ये नीचे दिए गए हैं वर्ड, लैंग्वेज ऐसे ही आती है पेपर में। अधोलिखित में से भौतिक पर्यावरण का तत्व नहीं है। तो दोस्तों 22 क्वेश्चन का आंसर डी ऑप्शन बस्तियां, जो मानव बस्तियां हैं दोस्तों वो भौतिक पर्यावरण का उदाहरण नहीं है। अगला क्वेश्चन दोस्तों 23, सतत व स्थायी विकास किस प्रकार की अवधारणा से संबंध रखता है? दोस्तों ये ध्यान से आंसर अगर नहीं आए तो नोट कीजिएगा इसे। दोस्तों इसका आंसर होगा नवनियतिवाद अवधारणा, नियो डिटर्मिनिज्म। दोस्तों याद रखिएगा नवनियतिवाद कॉन्सेप्ट है जो वो सतत स्थायी विकास की एक अवधारणा से संबंधित है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, वर्तमान समय में वन्य क्षेत्र उसे कहा जा सकता है जहां प्रकृति में मानव क्रियाओं द्वारा परिवर्तन हुआ है। दोस्तों वर्तमान समय में वन्य क्षेत्र पूछ रहा है, किसे कह सकते हैं जहां मानव ने अपनी क्रियाओं द्वारा परिवर्तन किया है? आंसर है दोस्तों इसका ए ऑप्शन 50% से कम। अगर दोस्तों मनुष्य ने 50% से कम परिवर्तन किया है तो वो दोस्तों वन्य क्षेत्र है, अन्यथा वो आपका परिवर्तन क्षेत्र हो जाएगा मानव निर्मित। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस एक का संबंध पर्यावरण सुरक्षा से नहीं है? दोस्तों पर्यावरण सुरक्षा से नहीं है, इसका आंसर आपका बी ऑप्शन गरीबी कम करना। दोस्तों ये पर्यावरण सुरक्षा से संबंधित नहीं है, बाकी आपके पर्यावरण के अनुकूल हैं। अगला क्वेश्चन, पर्यावरण के संतुलन बनाए रखने के लिए वनांतर्गत क्षेत्रफल होना चाहिए। दोस्तों वनों का कितना क्षेत्रफल होना चाहिए? 33%, ए ऑप्शन सही होगा 33%। अगला क्वेश्चन, भारत में वन अनुसंधान संस्थान स्थित है। भारत में दोस्तों वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? आपको मालूम है, पिछली बार भी एग्जाम में आया था, देहरादून, उत्तराखंड की राजधानी दोस्तों देहरादून में स्थित है। अगला क्वेश्चन, सोपान कृषि कहाँ की जाती है? दोस्तों सोपान कृषि याद रखिएगा, ये दोस्तों ए ऑप्शन सही है, पहाड़ों के ढलानों पर जो कृषि की जाती है उसे सोपान कृषि कहते हैं। क्लियर, पहला ऑप्शन सही होगा 28 का। अगला क्वेश्चन 29, दोस्तों 29 क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा स्वस्थानीय इन सीटू संरक्षण का उदाहरण नहीं है? ध्यान से आंसर दोस्तों, इन सीटू कंजर्वेशन का एग्जाम्पल नहीं है आपसे पूछा जा रहा है, और आंसर है दोस्तों डी ऑप्शन निम्न तापीय संरक्षण। दोस्तों ये आपका एक्स सीटू का एग्जाम्पल है, जबकि बाकी तीनों हैं in situ example. Clear, in situ conservation के। अगला क्वेश्चन, बाह्य स्थानीय एक्स सीटू संरक्षण का उदाहरण है।
दोस्तों ex situ conservation means बाह्य स्थानीय संरक्षण का उदाहरण है। आंसर होगा उपरोक्त सभी दोस्तों, सीड बैंक, जीड बैंक और आपका चिड़ियाघर, ये दोस्तों सभी आपके बाह्य स्थानीय संरक्षण के एग्जाम्पल हैं, सीड बैंक और बीज बैंक और चिड़ियाघर। अगला क्वेश्चन, जैव विविधता ह्रास होने का प्रमुख कारण दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, याद रखिएगा। इसका आंसर है पहला विकल्प, जो दोस्तों हैबिटेट होता है आवास, उसका दोस्तों विनाश होना जैव विविधता ह्रास होने का प्रमुख कारण है। क्लियर हो गया होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों 32, साइबेरियन क्रेन प्रवासी पक्षी का आश्रय स्थल है। दोस्तों ये जो प्रवासी पक्षी है भारत में आता है, वो किस उद्यान में अपनी शरण पाता है? इसका आंसर दोस्तों आपने पहचान लिया होगा, डी ऑप्शन है केवलादेव वन्यजीव अभ्यारण्य। इसी को दोस्तों घाना पक्षी विहार भी कहते हैं, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन 33, एक सींग वाला गेंडा के लिए प्रसिद्ध है, ये भी बहुत रटा हुआ क्वेश्चन होता है और इसका काजीरंगा आंसर होगा पहला ऑप्शन। अगला क्वेश्चन, नीलगिरी जैवमंडल रिजर्व कब बनाया गया? दोस्तों ये क्वेश्चन थोड़ा सा सन पर आधारित कर दिया गया है, वर्ष बताना है। नीलगिरी जो जैवमंडल रिजर्व है वो कब बनाया गया था? तो 34 क्वेश्चन का आंसर होगा बी ऑप्शन 1986, 1986 में दोस्तों नीलगिरी जैवमंडल रिजर्व बनाया गया, जो आपका, आपका तमिलनाडु केरल राज्यों में विस्तृत है। अगला question, cold desert biosphere reserve स्थित है दोस्तों। कोल्ड डेजर्ट बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ होगा? हिमाचल प्रदेश में है, याद रखिएगा इसे। हिमाचल प्रदेश में कोल्ड डेजर्ट बायोस्फीयर रिजर्व दोस्तों स्थापित है, याद रखना है। अगला क्वेश्चन 36 है, विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सी है दोस्तों? लॉन्गेस्ट रेंज दोस्तों इसका आंसर है एंडीज पर्वत। इसका पूरा नाम कॉर्डिलेरा द एंडीज है, याद रखिएगा। दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में विस्तृत है। अगला क्वेश्चन, विश्व की सर्वाधिक गहरी झील कौन सी है दोस्तों? विश्व की सर्वाधिक गहरी झील, आपका आंसर मिल गया होगा बेकाल झील है दोस्तों, रूस में दोस्तों, साइबेरिया प्रदेश में स्थित है विश्व की सर्वाधिक गहरी झील। मित्रों अच्छे लग रहे हो क्वेश्चन तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए दोस्तों तक, और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन दबाइए जिससे आपको अपडेट्स प्राप्त होते रहें। अगला क्वेश्चन, विश्व की सर्वाधिक खारे पानी की झील पूछा है दोस्तों। सर्वाधिक साल्टली मीन्स साल्ट सर्वाधिक हो किस झील में है? आंसर है पहला ऑप्शन वान झील। दोस्तों तुर्की देश में स्थित है वान झील, वो सर्वाधिक खारी झील है। अगला क्वेश्चन, क्षेत्रफल में सबसे बड़ी झील दोस्तों पूछा है। दोस्तों सबसे बड़ी झील कौन सी होगी क्षेत्रफल में? आंसर है थर्ड ऑप्शन कैस्पियन सागर। मित्रों ये विश्व की सर्वाधिक सबसे बड़ी और खारी सबसे बड़ी झील है कैस्पियन सागर, याद होगा आपको। अगला क्वेश्चन है चालीस, लोहित किस नदी की सहायक नदी है दोस्तों? लोहित है जो नदी है एक, वो किस सहायक नदी है किसकी? इसका आंसर है ब्रह्मपुत्र नदी। दोस्तों ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक है लोहित नदी। अगला क्वेश्चन, मंगल ग्रह के कितने चंद्रमा हैं दोस्तों? मंगल ग्रह के कितने सैटेलाइट हैं या चंद्रमा हैं? तो इसका आंसर आप पहचान गए होंगे, दो हैं दोस्तों, फीबोस और डीमोस, याद रखिएगा। सौरमंडल से भी क्वेश्चन बनेंगे।
अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस ग्रह की एक भी चंद्रमा नहीं है? किस ग्रह के दोस्तों एक भी सैटेलाइट नहीं है? आंसर ध्यान से चूज कीजिएगा। इसका दोस्तों डी ऑप्शन, शुक्र के एक भी चंद्रमा नहीं है दोस्तों। बुध ग्रह के भी एक नहीं, एक भी नहीं है चंद्रमा, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, भगवान महावीर उद्यान किस राज्य में स्थित है? बहुत ही इंपॉर्टेंट दोस्तों, भगवान महावीर उद्यान किस राज्य में है? आंसर दोस्तों डी ऑप्शन गोवा। गोवा राज्य में दोस्तों भगवान महावीर उद्यान स्थित है। अगला क्वेश्चन दोस्तों 44, डाम्फा अभ्यारण्य किस राज्य में है? दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों का संग्रह है ये। डाम्फा अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? इसका आंसर है दोस्तों मिजोरम। मिजोरम राज्य में डाम्फा अभ्यारण्य स्थित है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों 45, केईबुल लामजाओ जो झील है में तैरता हुआ अभ्यारण्य है दोस्तों। केईबुल लामजाओ किस झील में तैरता हुआ अभ्यारण्य है? आंसर है दोस्तों लोकटक झील में, याद रखिएगा। एकमात्र विश्व का तैरता हुआ अभ्यारण्य जो आपका केईबुल लामजाओ है वो मणिपुर राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों 46, शीतकाल में प्रारंभ में बोई जाने वाली, शीतकाल के प्रारंभ में बोई जाने वाली फसल कौन सी होती है दोस्तों? आपको फसल से भी क्वेश्चन आते हैं, याद रखिएगा। इसका आंसर है दोस्तों रबी की फसल। शीतकाल मीन्स आपका अक्टूबर नवंबर में बोई जाने वाली फसल कौन सी है? रबी की फसल। अगला क्वेश्चन दोस्तों, नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? 47 क्वेश्चन का आंसर बताइए। नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों कर्नाटक राज्य में स्थित है, याद रखिएगा। तीसरा विकल्प है 47 क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है दोस्तों 48, पाखाल वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है दोस्तों? पाखाल वन्यजीव अभ्यारण्य, याद रखिएगा। 48 का आंसर है तीसरा ऑप्शन तेलंगाना राज्य। तेलंगाना राज्य में दोस्तों पाखाल वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है। अगला है सुल्तानपुर झील अभ्यारण्य दोस्तों किस राज्य में है? सुल्तानपुर झील अभ्यारण्य दोस्तों इसका आंसर है आपका हरियाणा। पहला विकल्प सही है दोस्तों, हरियाणा राज्य में, याद रखिएगा। सुल्तान कहाँ पर है दोस्तों? पहलवानी हरियाणा में है, तो आपको याद हो गया होगा। सुल्तानपुर झील भी अभ्यारण्य जो है हरियाणा राज्य में है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का मुख्यालय, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड का मुख्यालय दोस्तों पूछा गया है, तो इसका याद रखना ग्लैंड स्विट्जरलैंड में है। देश भी पूछ सकता है दोस्तों और आपका ग्लैंड स्थान भी पूछ सकता है, तो कहाँ होगा? स्विट्जरलैंड में। अगला क्वेश्चन है दोस्तों 51, ग्रीन पीस का मुख्यालय दोस्तों पूछा है। ग्रीन पीस संस्था का मुख्यालय पूछा गया है दोस्तों, इसका भी आंसर होगा पहला विकल्प एम्स्टर्डम। नीदरलैंड की राजधानी दोस्तों एम्स्टर्डम में ग्रीन पीस का हेडक्वार्टर है। अगला क्वेश्चन, सेरीकल्चर संबंधित है, आपको बताना है सेरीकल्चर किससे संबंधित है दोस्तों। सेरीकल्चर आपका सही आंसर है डी ऑप्शन, रेशम कीट पालन से, सिल्क से दोस्तों सेरीकल्चर है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी फसल नकदी फसल का उदाहरण है दोस्तों? आपको बताना है कौन सी फसल नकदी फसल का उदाहरण है, तो आंसर है दोस्तों डी ऑप्शन कपास। कपास आपकी नकदी फसल का एग्जाम्पल है।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पक्षी प्रेक्षक किसे कहा जाता है? बर्ड वाचर दोस्तों, याद रखिएगा ध्यान से, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस सेट है ये। पक्षी प्रेक्षक बर्ड वाचर किसे कहते हैं दोस्तों? पक्षी वैज्ञानिक भी कहते हैं सलीम अली को, याद रखिएगा सलीम अली पक्षी वैज्ञानिक के नाम से, पक्षी प्रेक्षक के नाम से फेमस हैं। अगला क्वेश्चन, दुग्ध क्रांति के जनक पूछे हैं दोस्तों, जो श्वेत क्रांति के जनक हैं, दुग्ध क्रांति वो उसके जनक हैं दोस्तों वर्गीज कुरियन, याद रखिएगा डॉक्टर वर्गीज कुरियन श्वेत क्रांति के जनक। अगला क्वेश्चन 56, निम्न में से कौन ग्रीन हाउस गैस का उदाहरण नहीं है? दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ग्रीन हाउस गैस का एग्जाम्पल नहीं है दोस्तों। कार्बन डाइऑक्साइड पढ़ चुके हैं आप ये सभी ऑप्शन, इसका आंसर है दोस्तों हीलियम, डी ऑप्शन। दोस्तों हीलियम जो है आपकी ग्रीन हाउस गैस नहीं है। क्योटो प्रोटोकॉल में दोस्तों ग्रीन हाउस गैसों का निर्धारण किया गया था, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन 57 दोस्तों, एपिक को आंदोलन या अपिक को आंदोलन किस राज्य में प्रारंभ हुआ था? इसका आंसर भी पहचान गए होंगे, कर्नाटक राज्य में। अगला क्वेश्चन दोस्तों, ओजोन संरक्षण से संबंधित समझौता था, आपको बताना है जो ओजोन डिप्लीट से संबंधित समझौता या प्रोटोकॉल आयोजित था वो कौन सा था? तो दोस्तों मॉन्ट्रियल समझौता था, याद रखिएगा कनाडा में एक शहर है मॉन्ट्रियल, वहां पर आयोजित हुआ था ओजोन संरक्षण से संबंधित समझौता। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सामुद्रिक पर्यावरण की सुरक्षा से संबंधित सम्मेलन, दोस्तों जो ओशियन सुरक्षा सिक्योरिटी के लिए सम्मेलन हुआ था उसका नाम बताना है आपको कौन सा है। इसका आंसर आप पहचान गए होंगे, पहला ऑप्शन हेलसिंकी या हेलसिंकी प्रोटोकॉल दोस्तों सम्मेलन था, वो समुद्रों की सुरक्षा से संबंधित सम्मेलन था। क्लियर हो गया 59 का आंसर। अगला क्वेश्चन 60, ग्लोबल 500 पुरस्कार किस संस्था द्वारा प्रदान किया जाता है दोस्तों? ग्लोबल 500 पुरस्कार, इसका भी आंसर आप पहचान गए होंगे, इसका आंसर है बी ऑप्शन यूएनईपी के द्वारा दोस्तों, यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा दोस्तों ग्लोबल 500 पुरस्कार प्रदान किया जाता है। अगला क्वेश्चन, गेंडा परियोजना किस वर्ष प्रारंभ हुई थी दोस्तों? 61 का क्वेश्चन का आंसर बताइए, गेंडा प्रोजेक्ट जो है परियोजना वो कब प्रारंभ की गई थी? तो इसका आंसर है दोस्तों 1987, 1987 में दोस्तों आपकी गेंडा परियोजना संचालित की गई थी। अगला क्वेश्चन, मणिपुर थामिन मृग परियोजना, दोस्तों परियोजनाओं से भी क्वेश्चन आएगा एक नंबर का, याद रखिएगा। मणिपुर थामिन मृग परियोजना कब आरंभ की गई दोस्तों? इसका आंसर है 1977, 1977 में दोस्तों मणिपुर थामिन मृग परियोजना संचालित की गई थी। अगला क्वेश्चन, गंगा के टाइगर के नाम से जाना जाता है, गंगा का टाइगर दोस्तों किसे कहते हैं? इसे याद ध्यान से ऑप्शन लगाइएगा और याद रखिएगा। इसका आंसर दोस्तों डॉल्फिन, गंगा डॉल्फिन को दोस्तों गंगा का टाइगर के नाम से प्रसिद्ध है या कहा जाता है, उपनाम दिया गया। अगला क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय जलीय जीव डॉल्फिन कब घोषित किया था दोस्तों? डॉल्फिन है जो राष्ट्रीय जलीय जीव है आपका, उसे कब घोषित किया था? तो चौंसठ क्वेश्चन का आंसर बताइए, इसका सही है आंसर 2009, 2009 में दोस्तों भारत सरकार ने आपकी डॉल्फिन को राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित कर दिया था। अगला क्वेश्चन दोस्तों 65, इसका आंसर पूछ बताइए, ऑलिव रिडले टर्टल का प्रजनन केंद्र किस राज्य में स्थित है दोस्तों? ये बहुत ही important question. Olive ridley turtle जो प्रजाति है कछुए की दोस्तों, वो प्रजनन केंद्र कहाँ पर बनाए हुए हैं? इसका आंसर है दोस्तों 65 का डी ऑप्शन, ओडिशा। ओडिशा राज्य के दोस्तों गहिरमाथा में दोस्तों आपका ऑलिव रिडले टर्टल प्रजनन के लिए आते हैं। अगला क्वेश्चन, हेजोंग झील किस राज्य में अवस्थित है दोस्तों? बहुत ही इंपॉर्टेंट झील है ये, इसको याद रखिएगा। हेजोंग झील किस राज्य में है दोस्तों? इसका आंसर आप पहचाने असम राज्य में। असम में दोस्तों हेजोंग झील है जो कछुआ प्रजनन के लिए प्रसिद्ध है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन 67, निम्नलिखित में से कौन सी नदी खंभात की खाड़ी में नहीं गिरती है दोस्तों? नहीं गिरती है, याद रखिएगा। इसका आंसर है कावेरी नदी। कावेरी नदी बंगाल की खाड़ी में अपना मुहाना बनाती है, जबकि तीनों ये नदियां आपकी कहाँ गिरती हैं? खंभात की खाड़ी में। अगला क्वेश्चन दोस्तों 68, गिद्ध संरक्षण प्रोजेक्ट कब प्रारंभ किया गया दोस्तों? गिद्ध संरक्षण प्रोजेक्ट कब प्रारंभ किया गया? इसका आंसर है दोस्तों 2006। 2006 में दोस्तों गिद्ध संरक्षण प्रोजेक्ट प्रारंभ किया गया था। अगला क्वेश्चन दोस्तों 69, हाथी परियोजना जो आपकी एलिफेंट प्रोजेक्ट है, एलिफेंट परियोजना, हाथी परियोजना कब प्रारंभ की गई? इसका भी आंसर बताइए आप। इसका आंसर है दोस्तों बी ऑप्शन, उन्नीस सौ बानवे में हाथी परियोजना का प्रारंभ किया गया था। अगला क्वेश्चन दोस्तों 70, वायुमंडल की किस परत में उल्कापिंड नष्ट होते हैं दोस्तों? उल्कापिंड नष्ट होने के लिए कौन सी परत फेमस है? इसका आंसर है दोस्तों मध्य मंडल, मीसोस्फीयर, याद रखिएगा। इसे ठंडा मंडल या शीतल मंडल भी कहते हैं, याद रखने आंसर इसका। अगला क्वेश्चन, बोरबाग रिजर्व दोस्तों किस राज्य में अवस्थित है? याद रखिए इस क्वेश्चन को भी। बोरबाग टाइगर रिजर्व है जो दोस्तों वो कहाँ, किस राज्य में स्थित है? बोरबाग रिजर्व। अगला इसका आंसर है दोस्तों महाराष्ट्र। 71 का दोस्तों बी ऑप्शन महाराष्ट्र में है दोस्तों, ये सबसे छोटा टाइगर रिजर्व है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों 72, भारत में पारिस्थितिक तंत्र के जनक दोस्तों, पारिस्थितिकी के जनक पूछे हैं, इकोलॉजी के जनक भारत में दोस्तों, इनका आंसर पहचानिए, नोट कीजिए। 72 का बी ऑप्शन सही है, रामदेव मिश्रा दोस्तों भारत में पारिस्थितिकी के जनक हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों 73, बाल विवाह निषेध अधिनियम, बाल विवाह निषेध अधिनियम किस वर्ष दोस्तों बना था? इसका आंसर आए बी ऑप्शन 2006। 2006 में दोस्तों बाल विवाह निरोध अधिनियम बनाया गया था, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन विश्व ऊष्मन का प्रमुख कारण है दोस्तों? जो ग्लोबल वार्मिंग है उसका प्रमुख कारण कौन सा है दोस्तों? ये पॉल्यूशन दिए गए हैं, इसका आंसर भी पहचान लिया होगा आपने, वायु प्रदूषण दोस्तों, डी ऑप्शन सही है, वायु प्रदूषण दोस्तों वैश्विक ऊष्मन के लिए उत्तरदायी कारण है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों 75, खाद्य श्रृंखला के परस्पर समूह को क्या कहते हैं? ये भी पहचान गए हुए आंसर, खाद्य जाल कहते हैं, फूड वेब।
अगला क्वेश्चन, गोमती नदी का उद्गम स्थान दोस्तों पूछा गया है। गोमती रिवर का जन्म कहाँ से होता है? तो पीलीभीत में स्थित फुल्लर लेक से। तो पहला ऑप्शन सही होगा इसका। अगला क्वेश्चन, विटामिन सी का रासायनिक नाम पूछा गया है दोस्तों, इसका सही आंसर है एस्कॉर्बिक एसिड। याद रखिएगा विटामिन सी का रासायनिक नाम। अगला क्वेश्चन, महर्षि वाल्मीकि अभ्यारण्य दोस्तों किस राज्य में स्थित है? महर्षि वाल्मीकि अभ्यारण्य, इसका दोस्तों आंसर एक है सही, बिहार। बिहार राज्य में दोस्तों भीमा बांध महर्षि वाल्मीकि अभ्यारण्य स्थित हैं। अगला क्वेश्चन, भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर बायोडाइवर्सिटी जैव विविधता दर्ज होती है, कैसी दोस्तों? इसका आंसर भी पहचाने जल्दी से। 79 का आंसर है दोस्तों बी ऑप्शन, क्रमशः कमी हुई, क्रमशः कमी होती जाती है दोस्तों जैसे ही आप भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाएंगे तो। अगला क्वेश्चन, भारत सरकार ने जैव विविधता अधिनियम पारित किया था दोस्तों। जैव विविधता अधिनियम कब पारित किया भारत सरकार ने दोस्तों? 80 का आंसर है सी ऑप्शन 2002 में। 2002 में दोस्तों इंडियन गवर्नमेंट ने बायोडाइवर्सिटी एक्ट लाया था। अगला क्वेश्चन दोस्तों 81, वायुदाब मापते हैं दोस्तों, आपको बताना है वायुदाब एयर प्रेशर मापते हैं किससे? आंसर होगा डी ऑप्शन बैरोमीटर। बैरोमीटर से दोस्तों वायुदाब मापा जाता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों 82, यूरोपा किस ग्रह का चंद्रमा है दोस्तों? यूरोपा जो है एक सैटेलाइट है, किस ग्रह का? इसका आंसर है दोस्तों बृहस्पति। बृहस्पति का दोस्तों एक चंद्रमा है यूरोपा। अगला क्वेश्चन है बेमनाड झील दोस्तों किस राज्य में अवस्थित है? बेमनाड झील दोस्तों आंसर है केरल। केरल राज्य में दोस्तों लंबी एक झील है बेमनाड। अगला क्वेश्चन दोस्तों, नौचंदी मेला किस जिले में लगता है? दोस्तों यूपी से भी क्वेश्चन आएंगे। नौचंदी मेला दोस्तों किस जिले में लगता है? तो 84 का आंसर है बी ऑप्शन मेरठ। मेरठ जिले में नौचंदी मेले का आयोजन होता है। खिचड़ी मेले का आयोजन होता है दोस्तों कहाँ पर? इसका भी आंसर आप पहचान गए होंगे गोरखपुर। आपके मुख्यमंत्री के संसदीय क्षेत्र में गोरखपुर से दोस्तों आयोजित होता है खिचड़ी मेला। अगला क्वेश्चन, पश्चिम बंगाल का शोक दोस्तों किस नदी को कहा जाता है? पश्चिम बंगाल का शोक दोस्तों दामोदर नदी को कहा जाता है, याद रखिएगा। और तीस्ता नदी है जो सिक्किम से बहती हुई आती है और गंगा में मिल जाती है। कोसी नदी को बिहार का शोक कहते हैं दोस्तों, उड़ीसा का शोक महानदी को। अगला क्वेश्चन, पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह इकोसिस्टम में दोस्तों एनर्जी फ्लो पूछा है, कैसा होता है? वन डायरेक्शन, एक दिशीय होता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, किस पादप को बंगाल का आतंक कहा जाता है दोस्तों? किस पादप को? बी ऑप्शन जलकुंभी को दोस्तों बंगाल का आतंक कहते हैं। अगला क्वेश्चन, ध्वनि की तीव्रता को मापने की इकाई, ध्वनि तीव्रता को मापने की इकाई है दोस्तों कौन सी है? डेसिबल। याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट, कई बार रिपीट हुआ है दोस्तों ये क्वेश्चन, डेसिबल।
अगला क्वेश्चन, ईंधन के रूप में प्रयुक्त संपीड़ित प्राकृतिक गैस का नाम दोस्तों क्या नाम है इसका प्रचलित रहता है? तो इसका आंसर आप पहचान गए होंगे 90 क्वेश्चन का C option, CNG, compressed natural gas. कौन सी है दोस्तों संपीड़ित प्राकृतिक गैस? सीएनजी। अगला क्वेश्चन, महानगरों में होने वाला धूम्र कोहरा किसका परिणाम है दोस्तों? धूम्र कोहरा, इसका आंसर पहचान गए होंगे 91 का ए ऑप्शन, वायु पॉल्यूशन का, एयर पॉल्यूशन का दोस्तों धूम्र कोहरा परिणाम होता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, प्रभावकारी दशाओं का यह संपूर्ण योग जिसमें जीव रहते हैं। ध्यान से दोस्तों क्वेश्चन पढ़िएगा, प्रभावशाली दस, प्रभावकारी दशाओं का यह संपूर्ण योग जिसमें जीव रहते हैं कहलाता है। ये ऑप्शन एक यहाँ पर और तीन ये रहे दोस्तों, इसका आंसर डी ऑप्शन होगा, पर्यावरण, एनवायरनमेंट दोस्तों कहलाता है। अगला क्वेश्चन 93, निम्न में से कौन रियो डी जेनेरो में संपन्न हुआ था दोस्तों? रियो डी जेनेरो में संपन्न होने वाला सम्मेलन तो आपका पहचान गए होंगे, प्रथम पृथ्वी सम्मेलन दोस्तों जो उन्नीस सौ बानवे में आयोजित हुआ था आपका रियो में। अगला, हरिकेन चलते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हरिकेन कहाँ चलते हैं? इसका आंसर भी पहचान गए होंगे, मैक्सिको की खाड़ी में दोस्तों, उत्तरी अमेरिका में चलते हैं ये आपके हरिकेन। अगला क्वेश्चन, मानव उपभोक्ता किस प्रकार का है दोस्तों? मानव उपभोक्ता का प्रकार है किस प्रकार का? आंसर है दोस्तों तीसरा ऑप्शन, प्रथम और द्वितीयक दोनों प्रकार का उपभोक्ता है मनुष्य। अगला क्वेश्चन, हाथी खरगोश हिरण एक प्रकार है दोस्तों, हाथी खरगोश हिरण किस प्र, किस प्रकार के उपभोक्ता हैं? तो दोस्तों ये शाकाहारी होते हैं, हर्बीवोर्स, तो प्रथम चरण के होंगे, फर्स्ट कंज्यूमर। अगला क्वेश्चन, कपास के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी पूछी है दोस्तों, कपास के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी कौन सी होगी? तो दोस्तों काली मिट्टी है कपास के लिए सर्वाधिक, इसी का नाम है रेंगुर मिट्टी। अगला क्वेश्चन, ग्रेट बैरियर रीफ का निर्माण हुआ है दोस्तों, किससे हुआ है ग्रेट बैरियर रीफ का निर्माण? इसका आंसर है बी ऑप्शन, कैल्शियम कार्बोनेट का दोस्तों ये बना होता है ग्रेट बैरियर रीफ, जो मूंगा चट्टान होती है, मूंगा जीवों के द्वारा बनती है। अगला क्वेश्चन, पक्षी पाद डेल्टा दोस्तों, बर्ड फुट डेल्टा कौन सी नदी बनाती है? तो आपका मिसिसिपी नदी बर्ड फुट डेल्टा का निर्माण करती है। अगला क्वेश्चन, तमिलनाडु राज्य की तट सीमा का नाम पूछा है दोस्तों, क्या होगा तमिलनाडु की तट सीमा का नाम? इसका भी आंसर पहचान गए होंगे, कोरोमंडल तट कहलाता है दोस्तों तमिलनाडु का तट। मित्रों कैसा लगा वीडियो आप मुझे बताइए, और साथ में दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के पीडीएफ भी डाउनलोड कर लीजिए, वहां मैं अपलोड किए दे रहा हूं इस पूरी पीडीएफ को। क्लियर मित्रों, बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है आपके लिए और आप इसे शेयर कीजिए दोस्तों। चैनल पर पहली बार हूँ तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए साथ में, जिससे मेरे चैनल की अपडेट्स आपको प्राप्त होती रहें। ओके मित्रों, थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो. जय हिंद, जय भारत मित्रों।